नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारी एजुकेशन क्लास में जिसका नाम है Technical Father और मैं हूं आपके साथ Deepak चौहान। लास्ट का जो लेक्चर था हमारा पीएलसी से रिलेटेड था और उसमें हमने पीएलसी का जो इंजेक्शन वाला पेज होता है वो हमने डिस्कस किया था। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ एक बार आप जाकर उसे देख सकते हो। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है जिस पर आप जितनी भी हमारी वीडियो आती हैं उनके जो पीडीएफ नोट्स होते हैं आप उन्हें इस व्हाट्सअप नंबर पर हमसे कॉन्टैक्ट करके ले भी सकते हो। कल मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था कि पीएलसी की जो फुल फॉर्म होती है वो क्या होती है। कई बच्चों ने बहुत अच्छा सटीक आंसर दिया भी है और अगर आप लोगों को अभी तक नहीं पता है कि पीएलसी की फुल फॉर्म क्या होती है तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। पीएलसी यानी कि पी मतलब प्रोग्रामेबल, एल लॉजिक और कंट्रोलर, तो ये इसकी फुल फॉर्म होती है। अगर आप लोगों को नहीं पता था तो आप इसे नोट भी कर सकते हो और याद भी रख सकते हो। कल मैंने आप लोगों को एक ओवरव्यू का जो पेज होता है पीएलसी में किसी भी Injection moulding machine में उसके बारे में चर्चा की थी, लेकिन कल वो पेज मैंने आप लोगों को नहीं दिखाया था। आज मैं आप लोगों को वो पेज दिखाता हूं ताकि आप उसे अपनी मशीन पर प्रैक्टिकली जाकर देख सको। ये overview, this this image show the overview of full process. Machine के अंदर जो भी, जब मशीन वर्क करती है उसके अंदर जो भी प्रोसेस चलता है, जो भी प्रोसेस होता है उसका कंप्लीट ओवरव्यू आप इस पेज पर जाकर देख सकते हो। तो इस पेज पर आप यहाँ पर लिखा भी हुआ है ओवरव्यू वाला पेज। जैसे ही आप इस पे पुश करोगे, क्लिक करोगे तो आप लोगों के सामने ये पेज आ जाता है। इस पेज पर आप जो भी मशीन के अंदर मूवमेंट हो रही है वो देख सकते हो। जैसे कि ये INJECTION UNIT है, ये क्लैंपिंग यूनिट है। जब इस इंजेक्शन होगा तो ये इसके अंदर जो BARREL के अंदर SCREW आप लोग देख रहे हो ये आप लोगों को फॉरवर्ड जाते हुए दिखाई देगा। जैसे INJECTION UNIT पीछे जाएगी तो आप लोगों में इसमें मूवमेंट होती दिखाई देगी। जब मोल्ड क्लोज होगा तो आप यहाँ पर जो क्लैंपिंग ये यूनिट है, मोल्ड यहाँ पर क्लोज आपको होता हुआ दिखाई देगा। तो जो भी मूवमेंट यहाँ पर होगा, चाहे मैं इजेक्टर की बात करूँ, कितनी, कितना इजेक्टर की पोजीशन करंट पोजीशन में है, RPM कितनी उस समय पे है, टनज जो मशीन का होता है, क्लैंपिंग फोर्स उस वक्त कितना लगा हुआ है, इंजेक्शन प्रेशर कितना है, साइकिल जो काउंट, आ, साइकिल जो काउंटर हो चुके हैं वो कितने हो चुके हैं, यानी कि ए टू जेड जो भी चीज़ें मशीन के अंदर प्रोसेस उस वक्त हो रहा है वो इस ओवरव्यू में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो इस ओवरव्यू में आप लोग उसे देख भी सकते हो। तो आज का जो हमारा लेक्चर है, कल हमने इंजेक्शन वाला पेज डिस्कस किया था, जो CHARGING वाला पेज था कल हमसे छूट गया था क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो गई थी, लेकिन आज जो CHARGING वाला पेज है वो हम डिस्कस करने वाले हैं और बहुत डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो हाई टेन की Injection moulding machine है, इसकी जो पीएलसी है आप उसे देख सकते हो। आज हम बात करने वाले हैं CHARGING वाले पेज की। सबसे पहले आप लोगों को जान लेना चाहिए कि CHARGING होती क्या है, REFFLING क्या होती है, इसे दोनों नामों से आप लोग जानते हो। जब हम CHARGING की बात कर, करते हैं, अब एग्जाम्पल के तौर पर समझो, ये कोई रूम है, तो कहा जाता है कि जो रूम होता है, कहानी ये रियल भी होता है कि कोई रूम है उसके अंदर जहाँ पर कुछ नहीं होता वहाँ पर एयर होती है। जैसे ही आपने इस रूम के अंदर एंट्री करोगे तो जितनी आपका जो घनत्व है यानी कि जो डेंसिटी आपकी है उतनी ही एयर जो है इस रूम से बाहर चली जाएगी। जैसे ही आप एंट्री करोगे, जैसे ही आप इससे निकलोगे तो उतनी ही एयर अंदर आ जाएगी। ये बात आप लोगों को समझ लेनी है। तो अब बात करते हैं हम रिफिलिंग की। जैसे ही हम बात करते हैं BARREL की, तो BARREL में क्या होता है, BARREL खाली होता है, उसके अंदर सिर्फ एक क्या होता है, SCREW होता है। ठीक, ये SCREW देख ले देख लेते हैं। तो जैसे ही ये SCREW रोटेट करते हुए पीछे जाएगा, रोटेट करते हुए यहाँ पर एक क्वेश्चन बनता है कि SCREW क्लॉकवाइज रोटेट करता है या फिर एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करता है। तो आप लोगों को ये अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि SCREW हमेशा एंटी क्लॉकवाइज ही रोटेट करता है। ठीक है, तो जैसे ही एंटी क्लॉकवाइज रोटेट SCREW करेगा तो जो होपर से आने वाला मटेरियल था वो क्या करेगा, वो SCREW की फ्लाइट से होता हुआ फ्लाइट से होता हुआ यहाँ पर, यानी कि जो SCREW की टिप है और नोजल की जो टिप है उसके बैकवर्ड में जो ये स्पेस खाली पड़ा हुआ है इसमें इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा। यानी कि SCREW जैसे ही यहाँ से वापस गया तो यहाँ पर मटेरियल इकट्ठा हो गया। तो ये जो SCREW रोटेट करते हुए पीछे जा रहा है और मटेरियल होपर से होते हुए यहाँ पर जमा हो रहा है, इसे ही हम कहते हैं रिफिलिंग या CHARGING. ठीक है, यानी कि अगर कोई बैटरी खाली हो जाती है आप क्या करते हो, उसे चार्ज करते हो चार्जर लगाकर। तो CHARGING नाम उसी से इसका पड़ा है कि ये जो खाली स्पेस हो गया था, जैसे आपने इंजेक्शन कर लिया और इंजेक्शन करने के बाद में ये जो स्पेस खाली हो गया था इसे दोबारा भरने के लिए, अगले शॉट को लेने के लिए, ये जो स्पेस है इसे भरने के लिए जो बहुत प्रोसेस होता है उसे हम बोलते हैं CHARGING. और इसमें होता क्या है कि SCREW एंटी क्लॉकवाइज घूमते हुए बैकवर्ड जाता है और मटेरियल हॉपर से होते हुए फ्लाइट, जो SCREW की फ्लाइट होती है उससे होते हुए आगे आकर यहाँ पर इकट्ठा होने लगता है। तो ये आप लोगों को CHARGING समझ गए आ गई होगी। अब मैं बात करता हूँ, ये जो प्रेशर दिया हुआ है यहाँ पर आप देख सकते हो BACK PRESSURE की बात की जा रही है और BACK PRESSURE बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है Injection moulding machine के लिए। ठीक है, अब BACK PRESSURE की जब हम बात करते हैं तो ये किसके दौरान दिया जाता है, BACK PRESSURE होता क्या वो हम समझेंगे, लेकिन होता कब है वो भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो अगर ये CHARGING वाले पेज में दिया गया है तो ये तो कंफर्म हमें हो चुका है कि ये CHARGING के दौरान ही ऐसी कोई, ऐसा कोई प्रेशर है जो क्रिएट होता है CHARGING के दौरान, और उसे ही हमने कहा BACK PRESSURE. ठीक है, तो जब SCREW रोटेट करता हुआ बैकवर्ड जाता है, पीछे की तरफ जाता है, तो एक प्रेशर क्रिएट होता है उस SCREW पर पीछे की तरफ से, यानी कि पीछे की साइड से। तो ये SCREW क्या, जो प्रेशर है ये क्या करता है, ये SCREW को अपनी जो शॉर्ट साइज वाली पोजीशन होती है, शॉर्ट साइज वाली पोजीशन की मैं बात क्या कर रहा हूँ पहले ये समझ लीजिए। ये मान लो BARREL है, यहाँ से हमारी पोजीशन स्टार्ट हुई zero one two three four five six hundred तक ये जाता है। ठीक है, यहाँ पर कितना जाता है, हंड्रेड तक जाता है।
तो जब ये SCREW पीछे की तरफ रोटेट एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करता हुआ जा रहा था तो बैक से एक प्रेशर क्रिएट होता है इस SCREW को अपनी पोजीशन पर पहुँचने से रोकने के लिए। और वो क्यों होता है? वो इसलिए होता है ताकि जब अगर मान लो कि 100 तक जाने में हमें कितने सेकंड लग रहे थे, हमें 10 सेकंड लग रहे थे SCREW को, लेकिन जैसे ही BACK PRESSURE क्रिएट हुआ तो हमें 10 सेकंड से कितने सेकंड लगे, मान लो 15 सेकंड अब लगने लगे पीछे जाने की, पीछे जाने के लिए। तो जो हमारा SCREW था वो BARREL के अंदर मटेरियल को कितनी देर तक मिक्स कर रहा था, 10 सेकंड तक। कब? जब BACK PRESSURE क्रिएट नहीं हुआ था। लेकिन जैसे ही बैक प्रेस, BACK PRESSURE आपने 10, 5, 8 जो भी दिया, अब वो जो समय था चार्जिंग का वो कितना हो गया, 15। यानी कि अब जो समय था वो 10 सेकंड से बढ़कर 15 सेकंड हो गया, यानी कि इजाफा कितने का हुआ, 5 सेकंड का। यानी कि जो SCREW था वो BARREL के अंदर पहले 10 सेकंड घूम रहा था, यानी कि मटेरियल को मिक्स 10 सेकंड तक कर रहा था, लेकिन जैसे ही आपने उसे क्या दिया, BACK PRESSURE दिया, तो अब वो 5 सेकंड और ज़्यादा मटेरियल को मिक्स करेगा। ये आप लोगों को बातें समझ में आ गई होंगी प्रैक्टिकली। तो जब ये ज़्यादा देर तक इसे SCREW को मटेरियल को मिक्स करेगा तो क्या होगा, मटेरियल की मिक्सिंग अच्छी हो जाएगी, ठीक है। तो अब हम ये कह सकते हैं कि BACK PRESSURE होता क्या है। तो जो अपनी चार्जिंग के दौरान, इसकी डेफिनेशन आप लोग कैसे समझोगे कि BACK PRESSURE उसे कहते हैं, किसे कहते हैं, SCREW जब चार्जिंग के दौरान एक प्रेशर जो चार्जिंग के दौरान SCREW को अपनी पोजीशन पर जाने से रोकने की कोशिश करता है, रोक नहीं पाता लेकिन रोकने की कोशिश करता है, उसे हम क्या कहते हैं, BACK PRESSURE कहते हैं। और दूसरी चीज़ कि इसका यूज क्यों किया जाता है, तो मैंने बताया कि मटेरियल की अच्छी मिक्सिंग के लिए ही BACK PRESSURE का यूज किया जाता है। दूसरी चीज़ समझते हैं, BACK PRESSURE तो आप लोगों को समझ में आ गया। अब दो चीज़ों में बहुत कंफ्यूजन रहती है, SUCK BACK और BACK PRESSURE, ये दोनों एक ही जगह पर दिए हुए हैं। ये BACK PRESSURE दिया हुआ है यहाँ से यहाँ तक, और यहाँ पर ये जो दिया हुआ है ये SUCK BACK दिया हुआ है, SUCK BACK का प्रेशर दिया हुआ है, ठीक है। SUCK BACK आप लोगों को यहाँ पर मिलता है। तो SUCK BACK क्या होता है, जैसे ही SCREW जा रहा था रोटेट करता हुआ तब तो BACK PRESSURE लग रहा था, लेकिन जैसे ही SCREW ने रोटेट करना बंद किया और बंद करने के बाद में जो उसने बिना घूमे अपनी डिस्टेंस तय की, हो सकता है कि वो डिस्टेंस 10 एम एम रही हो, हो सकता है कि वो 5 एम एम रही हो, हो सकता है 2 एम एम रही हो, तो बिना घूमे चार्जिंग के बाद बिना घूमे SCREW जितनी दूरी तय करता है उसे ही हम बोलते हैं SUCK BACK. तो BACK PRESSURE और SUCK BACK में आज के बाद में आप लोगों को कोई भी कंफ्यूजन अपने माइंड में क्रिएट नहीं रखनी है, ठीक है।
तो यहाँ पर जब BACK PRESSURE की बात हो रही थी तो ये जो आप लोगों को जोन दिखाई दे रहे हैं, आप यहाँ पर क्या भरोगे, यहाँ पर BACK PRESSURE भरते हो और जितना BACK PRESSURE आप बढ़ाते हो उतनी ही CHARGING TIME बढ़ता जाता है। ये आप लोगों को अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, ठीक है। यानी कि अगर आपकी जो चार्जिंग है वो ज़्यादा समय ले रही है तो इसका मतलब आपका BACK PRESSURE कम हो सकता है और जो आपकी RPM है वो BACK PRESSURE ज़्यादा हो सकता है और RPM कम हो सकती है। तो आपको दो ही चीज़ों पर वर्क करना है। अगर आपका चार्जिंग जो टाइम है उसे कम या बढ़ती करना है तो आप उसे दो चीज़ों से कर सकते हो। अगर चार, चार्जिंग का टाइम आप लोगों को कम करना है तो आप BACK PRESSURE कम कर दो, अगर चार्जिंग का टाइम आपको कम करना है तो आप जो RPM है उसे बढ़ा दो। इन दोनों से आप जो है अपनी चार्जिंग या REFFLING का टाइम कम बढ़ती कर सकते हो। इसके बाद हमने BACK PRESSURE देख लिया, यहाँ पर 80 फिल किया हुआ है, ये 80 नहीं होता है, ये आठ से 20 तक आप रख सकते हो, आठ, दस, बारह, अपनी सूटेबल के अनुसार, जैसा भी आपका मटेरियल है, जैसे भी आप मिक्सिंग चाहते हो। इसके बाद में आता है यहाँ पे SUCK BACK. तो ये जो SUCK BACK का प्रेशर है, प्रेशर मैंने कल बताया था कि कोई भी पिंड है या कोई भी चीज़ है, अगर आप उसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेकर जाते हो तो उसमें क्या चाहिए, दो चीज़ों की ज़रूरत ज़रूरत पड़ेगी, एक प्रेशर की ज़रूरत पड़ेगी और एक स्पीड की ज़रूरत पड़ेगी। तो ऐसे ही यहाँ पर क्या मिलता है, जैसे ही ये SUCK BACK है, जो SUCK BACK का प्रेशर है जो SCREW को बिना घूमे पीछे लेकर जाता है, और ये उसकी स्पीड है जो उस वक्त क्रिएट या काम करती है, ठीक। अब सेकंड देखते हैं हम स्पीड। BACK PRESSURE, ये प्रेशर तो हमने देख लिया कि इसे BACK PRESSURE कहते हैं। अब बात चलती है कि स्पीड, ये स्पीड कौन सी है, ये जो स्पीड होती है इसे ही हम बोलते हैं RPM, ठीक है। यहाँ पर लिखी नहीं होती, लेकिन आप लोग जैसे ही चार्जिंग वाले पेज में आप लोगों को यहाँ पर स्पीड मिलती है तो आप लोगों को अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि इसे RPM बोला जा रहा है, और RPM की फुल फॉर्म आप लोगों को नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बतानी है। और दूसरा क्वेश्चन ये भी है कि RPM को घटाने से या बढ़ाने से क्या-क्या होता है, जो मैं अभी लेक्चर में बता चुका हूँ। तो ये RPM होती है। अब इस RPM को आप जो फिल करते हैं, आप लोगों को एक रेशो में ही ये फिल करनी होती है। अगर आप इसे ज़्यादा ज़्यादा भर देते हो तो क्या होता है, SCREW की जो स्पीड है वो ज़्यादा बढ़ेगी, और जब ज़्यादा SCREW की स्पीड बढ़ जाएगी तो उससे क्या होगा, उससे जो है मटेरियल के जो अंदर है वो एक शेयर हीट होती है, जो शेयरिंग हीट होती है वो बढ़ जाएगी और आपके मटेरियल का जो डिग्रेड होने की प्रॉब्लम है वो बढ़ सकती है, आपका बर्न मार्क आना शुरू हो सकता है, आपका मटेरियल जल सकता है, आपको सिल्वर मार्क की प्रॉब्लम मिल सकती है। ये तीन प्रॉब्लम आप लोगों को स्पीड बढ़ने से मिल सकती है। इसलिए आप लोगों को एक जो स्पीड होती है वो सही ही चलानी होती है, ऐसा नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा स्पीड बढ़ा दो, ठीक। अब बात करते हैं पोजीशन की। जैसे ही SCREW ने वन से हंड्रेड तक चलना शुरू किया तो वो हो सकता है कि किस पोजीशन में गया होगा। यहाँ पर इन्होंने दिखा रखा है कि 145 तक आप गए, यानी कि 145 जो जो लास्ट वाली पोजीशन होती है इसे ही हम शॉर्ट साइज बोलते हैं, जहाँ पर SCREW की जो REFFLING है जाकर रुकती है, यानी कि SCREW जहाँ पर जाकर रुकता है तो इसे हम बोलते हैं शॉर्ट साइज। तो ये कहाँ से चलना स्टार्ट हुआ, वन से चलना स्टार्ट हुआ। जैसे ही ये वन से चलना स्टार्ट हुआ और सौ तक पहुँचते पहुँचते इसकी क्या स्पीड रही होगी, इसकी साठ RPM रही होगी। जैसे ही इसने 100 से 120 की पोजीशन तय करी तो इसकी जो स्पीड है वो कितनी रही, 60।
जैसे इसने 120 से 145 तक पहुंचने की कोशिश की तो इसकी स्पीड भी यहाँ पर कितनी रही, 60 रही। और जो प्रेशर था वो जो BACK PRESSURE आप लोगों ने दिया होता है वही ये प्रेशर, प्रेशर होता है। तो आप लोगों को इस पोजीशन के बारे में भी आज अंडरस्टैंडिंग हो गई होगी, तो इसलिए आप लोगों को इसकी कोई भी कन्फ्यूजन नहीं रखनी है। अब ये साइड में कुछ वैल्यू दी हुई हैं, यहाँ भी मैं देख लेता हूँ एक बार, आप लोगों को बता देता हूँ। ये शॉर्ट काउंट, शॉर्ट काउंट का मतलब होता है कि जितने आपकी मशीन काउंटर लगा चुकी है शॉर्ट काउंट उसे ही यहाँ पर मेंशन ये मशीन करेगी कि यहाँ पर कितने काउंटर आप लोगों के लग चुके हैं। अभी तक यहाँ पर जीरो काउंटर है, इसलिए यहाँ पर वैल्यू जीरो आ रही है। दूसरी चीज़, आप यहाँ पर जो साइकिल टाइम होता है उसका लाइव टेलीकास्ट यहाँ पर देख सकते हो कि आपका जो साइकिल टाइम है वो लास्ट वाला क्या रहा है। जब पार्ट अगला साइकिल टाइम आएगा तो वो भी यहाँ पर आपको टेलीकास्ट दिखाई देगा। इसके बाद आता है एक्चुअल टाइम। इस एक्चुअल टाइम का मतलब क्या होता है? एक्चुअल टाइम का मतलब होता है कि आप लोग जानते हो कि जो साइकिल टाइम है उसमें छः टाइम, छः जो टाइम होते हैं वो मेंशन होते हैं, वो ऐड होते हैं, जब भी जाकर एक कंप्लीट साइकिल टाइम बनता है। जब मैं स्टार्टिंग की बात करता हूँ तो सबसे पहले मोल्ड क्लोज होता है। हो सकता है कि आपका जो मोल्ड है वो दो सेकंड में क्लोज हो गया हो, तो यहाँ पर आप लोगों को एक्चुअल टाइम में दो सेकंड देखने को मिलेगी। उसके बाद में जैसे ही आपका मोल्ड क्लोज होगा आप लोगों को इंजेक्शन होता हुआ दिखाई देगा। हो सकता है कि आपका जो इंजेक्शन है वो तीन सेकंड लिए हो, तो यहाँ पर एक्चुअल टाइम में अब दो सेकंड नहीं तीन सेकंड लाइव टेलीकास्ट आप लोगों को मिलेगा। इसके बाद में अगर होल्डिंग आप लोगों की एक सेकंड लगी है तो वो एक्चुअल टाइम में मिल जाएगा। इसके बाद में अगर आपकी जो, अ, COOLING TIME है अगर वो आप लोगों को मिलता है तो वो यहाँ पर मेंशन होगा। अगर आपका मोल्ड ओपनिंग टाइम है तो वो भी यहाँ पर मेंशन होगा। अगर आपका इजेक्टर टाइम लग रहा है तो वो भी यहाँ पर मेंशन होगा। कमेंट बॉक्स में आप लोगों को बताना है कि वो छः टाइम कौन-कौन से होते हैं जिससे मिलकर पूरा कंप्लीट साइकिल टाइम बनता है। ये इंजेक्शन पोजीशन दी हुई है, यहाँ पर आप लोगों के इंजेक्शन की यानी कि SCREW की पोजीशन मिलती है। इंजेक्शन की कोई भी पोजीशन नहीं होती है, SCREW की पोजीशन होती है, ठीक है, बैकवर्ड में भी और फॉरवर्ड में भी। यहाँ चार्जिंग की RPM आप लोगों को मिलती है, यानी कि SCREW जब REFFLING ले रहा है तो कितनी स्पीड से, यानी कि दो तरह की स्पीड हम पढ़ते हैं, एक वेलोसिटी वाली जो हम पढ़ते हैं उसे वी से डिनोट करते हैं, और जब हम ओमेगा यानी कि घूर्णन गति पढ़ते हैं तो उसे हम किससे डिनोट करते हैं, ओमेगा से डिनोट करते हैं। तो जो ये ओमेगा रोटेशन वाली जो वेलोसिटी है वो ये है, इसकी बात यहाँ पर चल रही है, ना कि स्ट्रेट फॉरवर्ड वाली बात यहाँ पर की जा रही है। यहाँ पर SUCK BACK है, यहाँ पर दो वैल्यू दी होती हैं, आफ्टर चार्जिंग या बिफोर चार्जिंग। अगर आप लोगों को SUCK BACK आफ्टर चार्जिंग लेना है यानी कि चार्जिंग होने के बाद SUCK BACK लेना है तो यहाँ पर आप ऑप्शन चुन लेंगे आफ्टर चार्जिंग वाला। अगर आप बिफोर चार्जिंग लेना चाहते हो तो आप ऑप्शन चुन लेंगे बिफोर चार्जिंग वाला। तो ये दोनों ऑप्शन आप यहाँ से चुन सकते हो। यहाँ पर आप SUCK BACK भर सकते हो, ठीक है, यहाँ पर आप कूलिंग डिले दे सकते हो, और यहाँ पर आप जो CHARGING SUCK BACK का टाइम वगैरह है, जो भी स्पीड वगैरह है आपको सेट करनी है वो सारी आप सेट कर सकते हो। यहाँ पर जो COOLING TIME है वो यहाँ पर दिया हुआ है पाँच सेकंड। तो CHARGING वाले पे ये आप लोगों को देखने को मिलेगा कि CHARGING वाले पेज में ही COOLING TIME वाला जो पेज होता है वो मिलता है। अगर आपको कूलिंग नहीं मिलती है कि आप कहाँ पर उसे सेट करें तो आप CHARGING वाले पेज में जाए और यहाँ पर जब आप पहुँचते हो तो आप लोगों को क्या मिलती है, कूलिंग वाला जो पोर्शन है वो आप लोगों को यहाँ पर मिल जाता है। ठीक है, तो आज जो वीडियो थी हमारी वो CHARGING के ऊपर ही बेस्ड थी। अगर इस पेज के अंदर आप लोगों को कोई कन्फ्यूजन रह गई है तो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर पूछ लेना। और ये यहाँ पर देख सकते हो ये पर्ज वाला पेज होता है, ये उसके फंक्शन होते हैं, ये पैरामीटर होता है। अगर और भी किसी पैरामीटर पे आप जाना चाहते हो तो यहाँ पर ये एफ टेन जो टेन का है, एफ टेन जो बैक का बटन है, यहाँ पर आप जा सकते हो। यहाँ आप देख सकते हो यहाँ पर नोजिल वाला पेज है, यानी कि आपका जो INJECTION UNIT है वह बैकवर्ड जो फॉरवर्ड जाती है वो किस स्पीड से आपको जाना ले जाना चाहते हो, जो भी स्पीड प्रेशर हो वो यहाँ पर आप भर सकते हो। ठीक है, ओवरव्यू वाला जो पेज है वो यहाँ पर एफ वन पे आप लोगों को मिल जाता है। तो आज का लेक्चर यहीं पर हमें रोकना पड़ेगा और नेक्स्ट लेक्चर में हम पीएलसी का कोई अगला पेज लेकर आपके लिए आएंगे। तो ताकि जब तक के लिए जो भी जो पेज है इसे आप मशीन पर जाकर प्रैक्टिकली ज़रूर देखें और जो जो चीज़ें मैंने बताई हैं आप उसे ज़रूर नोट कर लें अपनी बुक में या रजिस्टर में जो भी हो, या फिर पीडीएफ जो बने बनाए नोट्स हैं वो भी हमसे आप ले सकते हो। तो आज का लेक्चर यहीं तक। अगर आप लोगों को लेक्चर पसंद आया तो उसे लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और जो बेल आइकन है उसे आप ज़रूर दबा दें ताकि आने वाली जितनी भी वीडियो हैं उनके नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहें और वीडियो को शेयर भी ज़रूर कर दें। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।